Hello mummies and daddies, welcome back to baby health and care. आज का टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग है, खासकर उन पेरेंट्स के लिए जो अपने बच्चे को मोटा करना चाहती हैं। बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिसे आप अपने बच्चे को खिलाकर उसका वज़न बढ़ा सकती हैं और उन्हें मोटा कर सकती हैं। लेकिन कई बार बच्चों के गलत खान पान का नतीजा होता है उनका कम वज़न, क्योंकि बहुत से पेरेंट्स ऐसी गलतियाँ कर देते हैं या फिर कुछ ऐसे तरीके इस्तेमाल करते हैं बच्चों का वज़न बढ़ाने के लिए जो बिल्कुल भी सही नहीं होता है, जैसे कि ज़्यादा कैलोरीज के लिए शुगर डेजर्ट का यूज़ करना, जबकि वज़न बढ़ाने के लिए एक संतुलित और न्यूट्रिशियस डाइट की ज़रूरत होती है। इसके अलावा पेरेंट्स को इस चीज़ का भी ध्यान रखना चाहिए कि बच्चों का खाना बहुत ही इंटरेस्टिंग होना चाहिए, इसीलिए बच्चों को खाना या कोई भी चीज़ खिलाते वक्त उन्हें चक्रीय क्रम में यूज़ करना चाहिए। इसका मतलब ये है कि एक ही तरह का खाना खाने से बच्चों में खाने के प्रति उनका इंटरेस्ट कम हो जाता है और इसके साथ ही वो एक ही चीज़ से मिलने वाले न्यूट्रिएंट्स बच्चों की बॉडी में ज़्यादा हो जाते हैं और बाकी न्यूट्रिएंट्स कम हो जाते हैं, जो बच्चों के लिए बिल्कुल भी सही नहीं है। इसीलिए बच्चों को डेली बेसिस पे अदल बदल कर खाना खिलाना चाहिए। बच्चों का वज़न बढ़ाने के लिए बहुत सी चीज़ें ज़्यादा ज़रूरी होती हैं, तो आज हम इस वीडियो में वही जानेंगे कि कौन सी चीज़ों का आपको ध्यान रखना चाहिए ताकि आप अपने बेबी का वज़न जल्दी से बढ़ा सकें। तो चलिए देखते हैं कि वो चीज़ें कौन सी हैं। सबसे पहली चीज़ है डेली ब्रेकफास्ट। अगर आप अपने बच्चों का वज़न बढ़ाना चाहते हैं तो आप उनके सुबह के नाश्ते पर ज़्यादा ध्यान दें, क्योंकि अक्सर बच्चे सुबह के नाश्ते को पूरा किए बिना ही छोड़ देते हैं। ऐसा करने से उनके फिजिकल डेवलपमेंट पे इसका सीधा असर होता है, क्योंकि सुबह-सुबह अगर बच्चे अच्छा और हेल्दी नाश्ता करेंगे तो दिन भर उनकी भूख बढ़ने में मदद मिलेगी। रात के समय खाना खाने के बाद जब सुबह बच्चे उठते हैं तो उनकी बॉडी को बहुत ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत होती है, इसीलिए ये ज़रूरी है कि डेली बेसिस पे बच्चे सुबह हेल्दी और अच्छा नाश्ता करें ताकि उनकी बॉडी में एनर्जी बनी रहे। इसके साथ ही डेली भरपेट नाश्ता करना बच्चों का वज़न बढ़ाने में और उन्हें मोटा करने में भी काफ़ी हेल्पफुल होता है। अगली चीज़ जिसका आपको खास ध्यान रखना चाहिए वो है कि बच्चों को हर दो घंटे में खाना खिलाती रहें। बच्चे हो या बड़े, नॉर्मली हम सभी लोग दिन में तीन बार मील लेते हैं, जबकि बच्चों के मामले में ये बात सही नहीं है। बच्चों को दिन में थोड़ा-थोड़ा करके कम से कम पाँच से छः बार खाना खिलाना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से उनका डाइजेशन सिस्टम अच्छा होता है और उसमें काफ़ी तेज़ी आती है, जिससे कि उनकी बॉडी खाना बहुत ही जल्दी पचा लेती है और इसी की वजह से उनका सही वज़न भी बढ़ता है। एक बार में ही ज़्यादा खाना खाना डाइजेशन में प्रॉब्लम कर सकता है। इसके अलावा एक बार में ही ज़्यादा खाना खाने से पेट से रिलेटेड और भी बीमारियां हो सकती है। इसीलिए आपको ये करना चाहिए कि बच्चों को दिन में थोड़ा-थोड़ा कई बार खाना खिलाना चाहिए। ऐसा करने से आप उनके वज़न को भी बढ़ा सकते हैं।
बच्चों को मोटा करने के उपाय में पौष्टिक और न्यूट्रिशियस फूड के साथ ही भरपूर नींद भी ज़रूरी है, क्योंकि ये कुछ ऐसी आदतें हैं जो कि सीधा बच्चे के हेल्थ पर इफ़ेक्ट करती हैं। जिन बच्चों के शरीर का वज़न कम है, उन्हें हेल्दी फूड लेने के साथ ही भरपूर नींद भी लेना चाहिए। नॉर्मल लोगों की तुलना में बच्चों को कम से कम 10 घंटे की नींद मिलनी ही चाहिए। ऐसा करने से बच्चों में रोग प्रतिरोधक क्षमता यानी इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाने में हेल्प मिलती है और इन्फेक्शन और बीमारियों से लड़ने में भी मदद मिलती है। चलिए अब जानते हैं कुछ ऐसी चीज़ें जिसे खिलाकर आप अपने बच्चे को मोटा कर सकती हैं। पिछले वीडियो में मैंने बहुत सी ऐसी चीज़ें बताई हैं जो कि बच्चे को मोटा करने के लिए मेन सोर्स होता है, लेकिन उनके अलावा भी बहुत सी ऐसी और चीज़ें हैं जिसे खिलाकर आप बच्चे का वज़न बढ़ा सकती हैं। तो चलिए जानते हैं कि वो चीज़ें कौन सी हैं। सबसे पहला है शकरकंद यानी स्वीट पोटैटो। बहुत से छोटे बच्चों को स्वीट पोटैटो बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है, लेकिन फिर भी कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जिन्हें ये चीज़ें पसंद नहीं आती है। लेकिन अगर आप अपने बच्चे का वज़न बढ़ाना चाहती हैं तो आप उनकी डाइट में स्वीट पोटैटो को ज़रूर शामिल करें। ये बच्चों का वज़न बढ़ाने में बहुत ही प्रभावशाली माना जाता है। अगली चीज़ है दालें। अलग-अलग तरह की दालें बहुत ही न्यूट्रिशियस होती है। उसमें हर तरह के विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं जो कि बहुत ही अच्छी मात्रा में होते हैं। आप अपने बच्चों को मिक्स दाल से बनी हुई खिचड़ी ज़रूर खिलाएं। ये बहुत ही टेस्टी तो होती हैं, लेकिन इसके साथ ही ये बच्चों के शरीर में protein, magnesium, calcium, iron, fibre और पोटेशियम इन जैसे विटामिन्स और मिनरल्स की कमी को दूर करता है। इसके अलावा दाल पचाने में भी बहुत ही इजी होता है, जिससे कि बच्चे के डाइजेशन सिस्टम को कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। अगर आपका बच्चा बहुत ही छोटा है तो शुरू में आप उसे दाल का पानी दे सकते हैं। इसके बाद आप उसे दूसरी चीज़ें भी खिला सकती हैं। फ्रेश फ्रूट्स। वैसे तो सभी को फ्रूट्स बहुत ही ज़्यादा पसंद आते हैं और बच्चों को भी फ्रूट्स काफ़ी पसंद होते हैं। फ्रूट्स को बच्चों के डेली डाइट में शामिल करना उनके वज़न बढ़ाने के लिए बहुत ही ज़रूरी है। पपाया, मैंगो और पाइनएप्पल जैसे फलों में नेचुरल शुगर अच्छी मात्रा में होता है। नेचुरल शुगर बॉडी को एनर्जी देने में मदद करती है। इससे बच्चों का वज़न तो बढ़ता ही है, साथ में उनकी बॉडी को एनर्जी भी मिलती है। अगली चीज़ है घी। घी बच्चों का वज़न बढ़ाने में बहुत ही प्रभावी माना जाता है, क्योंकि इसमें बहुत ही अच्छी मात्रा में हेल्दी फैट होता है। लेकिन बच्चों को घी खिलाते समय उसकी शुद्धता का ज़रूर ध्यान रखें, क्योंकि मिलावटी घी खिलाने से बच्चों को कोई फ़ायदा तो होगा नहीं, लेकिन हो सकता है कि इससे बेबी को प्रॉब्लम ज़रूर हो जाए। इसीलिए इसका ध्यान रखें कि बच्चों को हमेशा प्योर घी ही खिलाएं।
हो सके तो आप अपने बच्चे को घर का बना घी ही खिलाएं। इसके अलावा इस चीज़ का भी ध्यान रखना चाहिए कि बच्चों को एक संतुलित मात्रा में ही घी खिलाना चाहिए। ज़्यादा मात्रा में घी खिलाने से बच्चों को पेट से संबंधित प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, इसीलिए एक लिमिट मात्रा में ही बेबी को घी खिलाएं। तो ये सारी कुछ ऐसी चीज़ें थी जो कि आप अपने बच्चों का वज़न बढ़ाने के लिए इस्तेमाल कर सकती हैं। तो चलिए अब जानते हैं कुछ ऐसे टिप्स जो कि आपको अपने बच्चे का वज़न बढ़ाने के लिए काफ़ी मदद करेंगे। बच्चों को खाना खिलाते वक्त आप डिफरेंट टाइप्स के कलर वाले फूड बेबी को खिलाएं। अब आप सोचेंगे कि इससे क्या होता है। आपने बहुत बार देखा ही होगा कि डिफरेंट टाइप्स के कलर बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं। रंग बिरंगी चीज़ों को देखकर बच्चे बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं। इसीलिए अगर आप अलग-अलग रंगों वाले खाने की चीज़ें बेबी के लिए इस्तेमाल करेंगी तो खाने की तरफ बेबी का इंटरेस्ट ज़्यादा बढ़ेगा और बेबी बहुत ही इंटरेस्ट के साथ वो सारी चीज़ों को खाएगा, जिससे कि उसका वज़न बढ़ने में भी काफ़ी हेल्प होगी। कभी-कभी बच्चे खाना खाने में आनाकानी करते हैं, लेकिन जब बच्चे आनाकानी करें तो उन्हें ज़बरदस्ती ना करें। खाना खिलाने के लिए आप उन्हें कुछ देर तक बहला सकती हैं या फिर उनके पसंद का कुछ नई चीज़ें आप उन्हें खिला सकती हैं। अपने बच्चे को खाना खिलाते वक्त आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि बच्चे को खाना खिलाने में जल्दबाजी ना करें, पेशेंस रखें और अगर ज़रूरत पड़े तो उन्हें परिवार के दूसरे लोगों के साथ खेलने दें और खेल-खेल में ही या फिर जब बच्चे दूसरे के साथ खेल रहे हों उसी समय उनको खाना खिलाएं। कभी-कभी कुछ नट्स, ड्राई फ्रूट्स या फिर कुछ और भी ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि बच्चों में एलर्जी का कारण बन सकती हैं। इसीलिए आप उन चीज़ों को अच्छी तरीके से पहचान लें जो आपके बच्चे में एलर्जी पैदा करते हैं, क्योंकि कुछ बच्चे नट्स, मछली या लैक्टोज के प्रति सेंसिटिव होते हैं और इन चीज़ों से उन्हें एलर्जी होती है। इसीलिए आप बहुत ही सावधानी के साथ इन चीज़ों को अपने बच्चे को खिलाएं और साथ में ये भी नोटिस करें कि आपके बच्चे को उससे एलर्जी है या नहीं। ट्रैवलिंग के समय या फिर बाहर जाते वक्त आप ये श्योर करें कि बच्चे को घर का खाना ही खिलाएं, क्योंकि बाहर का खाना या फिर पैक फूड बच्चों के लिए बहुत ही अनहेल्दी है और इससे बच्चों को प्रॉब्लम हो सकती है। शुरुआत से ही कोशिश करें कि आप अपने बच्चे के खाना खाने का टाइम फिक्स करें और डेली उसे एक ही टाइम पे खाना खिलाएं, ताकि बेबी का एक रूटीन बने और वो रूटीन के अनुसार ही उसकी बॉडी रिएक्ट करे और वो टाइम पे ही खाना खाए। इसके साथ इस चीज़ का भी ध्यान रखें कि बच्चों को ज़्यादा खाना ना खिलाएं, क्योंकि ज़रूरत से ज़्यादा खाना खिलाने से भी बेबी को अनकंफर्टेबल फील हो सकता है और इससे उसको और भी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। बच्चों को उनके पसंद के खाने के साथ ही उन्हें हेल्दी और न्यूट्रिशियस फूड देना चाहिए, जिससे कि उन्हें सभी तरह के न्यूट्रिशंस मिलने में हेल्प होगी और उनकी ग्रोथ बहुत ही अच्छे से होगी।
तो ये थे कुछ टिप्स जो आपको काफ़ी हेल्प करेंगे आपके बेबी का वज़न बढ़ाने में। आई होप कि ये सारे टिप्स आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होंगे। ये टिप्स आपको कैसे लगे हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और ज़्यादा अच्छी लगी हो तो इसे शेयर भी ज़रूर करें। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए आप खुश रहिए और अपने बच्चों का ध्यान रखिए। Thanks for watching, bye bye.